तो ये देखिए कितनी अच्छी हमारी मटर की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। इस रेसिपी के लिए हमने दो मीडियम साइज़ का टमाटर, एक मीडियम साइज़ का प्याज, ढाई सौ ग्राम मटर के दाने, एक इंच अदरक का टुकड़ा, सात से आठ लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च दो और हरी धनिया। हमने टमाटर और प्याज को इस प्रकार के शेप में काटा है। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। उसमें हम मीडियम साइज़ के चम्मच से दो चम्मच हम तेल डालेंगे और उसमें हम हरी मिर्च को डालेंगे, लहसुन को भी डालेंगे और साथ ही अदरक को भी डाल देंगे इसमें, इस स्टेज में, और इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। तो ये देखिए, अब हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज को हमने इस प्रकार के शेप में काटा था, बड़े बड़े शेप में, ताकि हम इसे हल्का सा रोस्ट करके इसे हम मिक्सी जार में इसे पीसें। तो प्याज हमारा सॉफ्ट होने के बाद हल्का सा, उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो चुका है टमाटर और प्याज हमारा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम मिक्सी जार में इसे डाल के इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। इसमें थोड़ी सी हम हरी धनिया ऐड कर लेंगे इसी स्टेज में, तो इसका स्वाद और ज़्यादा इसका अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमारा फाइनली ये पीस चुका है। तो अब हम उसी फ्राई पैन में हम दो से तीन चम्मच तेल लेंगे और उसमें तेज़ पत्ता डालेंगे और खड़ा जीरा। खड़ा जीरा हमने लगभग आधी चम्मच से थोड़ी ज़्यादा डाले हैं। और अब मसाले ऐड करेंगे, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। हमने धनिया और हल्दी की मात्रा लगभग एक चम्मच रखी है, बाकी सारे मसाले थोड़ी सी कम रखा है। तो यहाँ पे हम इसमें पानी ऐड करके मसाले को अच्छे से भुनेंगे हम। तो ये देखिए, और फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला भी फाइनली भुन चुका है। तो ये देखिए तेल भी, तेल अलग होने लगा है हमारे मसाले से, इसका मतलब कि ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें हरा मटर डालेंगे। हरा मटर जो कि हमने लगभग वेट में ढाई सौ ग्राम के आसपास लिया था। तो ये देखिए इसी प्रकार से हम इसे कवर करके इसे लगभग चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो ये देखिए हमने कवर कर दिया है और इसे फिर कवर करके ये देखिए इसे बीच बीच में आप भी चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से जले ना, क्योंकि इसमें मसाले हैं। तो एक बार और हम कवर करके इसे पकाएँगे। तो ये देखिए ये अच्छे से हमारा मटर भी अब पक चुका है।
तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे हमने जो टमाटर प्याज का प्योरे तैयार किया था उसे हम डालेंगे। तो उसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसे लगभग चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे यहाँ पे, ताकि हमारा जो भी मटर के दाने थोड़ी बहुत जो नहीं पकी है वो अच्छे से पक जाएगी। तो इस स्टेज पे हम नमक ऐड कर लेंगे इसमें। ये देखिए हमारा ये अच्छे से पक रहा है, तो इसे भी हम एक बार कवर करके इसे पका लेंगे और थोड़ी सी पानी हम ऐड कर लेंगे इसमें। आप इस ग्रेवी को कम या ज़्यादा रख सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो, गाढ़ी ग्रेवी, पतली ग्रेवी, आप अपने हिसाब से रखें। तो हमने एक बार कवर करके इसे अच्छे से पका लिया है। तो ये देखिए हमारा फाइनली ये मटर करी बन के तैयार है। आप इसे मटर की सब्ज़ी भी बोल सकते हैं। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ या पराठे के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। या कोई मेहमान आ गया हो तो आप उसे इस रेसिपी को बना के खिलाएं। तो ये देखिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो है ना यह कितनी लाजवाब हरे मटर की करी। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।